नमस्कार विकास दुबे के एंकाउंटर के बाद उत्तर प्रदेश का राज्यतिक माहौल बहुत गर्म है और उत्तर प्रदेश के विपक्षी राज्यतिक दलों ने योगी आधितिनास सरकार पर निशानार साधा है कॉंग्रेस की महासचेव प्रियंका गादी वाटरा और समाजवादी पार्टी ने योगी सरकार पर हमला बोला है और इसके बाद जो प्रदेश में ये माना जा रहा है कि आने वाले कुछ दिन विकास दुबे एंकाउंटर के नाम रहेंगे इस मामले की गूँज रहेगी विक्रू गाओं में जब दो जुलाए की रात को आट पुलिस कर्मी शहीद हुए उसके बाद से ही राजनितिक दलों में इस बात की होल लग गई कि विकास दुबे किसका करीबी है उसकी कई दलों के नेताओं के साथ उसके जो खासमकाज गुर गे थे उनके कई दलों के न राजनितिक दलों में थी और सारे राजनितिक दलों के नेता इस बात को लेकर डरे हुए थे कि कहीं उनके कुछ लोगों के फोटो विकास दुबे के सांस सामने ना आ जाएं तो ये जो मामला है ये पूरी तरह उत्तर प्रदेश में आने वाले कुस दिनों में चर्चा के क इंडरबिंदु में रहेगा और माना जा रहा है कि विपक्षी राजनितिक दलों को और तीखा और धरदार बनाने से परेज नहीं करेंगे विशाल कॉर्परेट मीडिया के मुकाबले आपसे अपील ये है कि आप आजाद पत्रकारिता का सांथ दीजिए इसकी ताकत मैं बात कर रहा हूं उत्तर प्रदेश में हुए कुख्यात बदमास विकास दुबे के एंकाउंटर की इस एंकाउंटर के बाद सबसे पहले समाचवादी पार्टी के मुखिया अखिले श्यादब का ट्वीट आया और अखिले श्यादब ने बहुत तलग हंदाज में कहा क जिस गाड़ी में उजेन से कानपूर लाया जा रहा था विकास दुबे को उस गाड़ी का एक्सिडेंट हुआ और एक्सिडेंट होने के बाद विकास दुबे ने पुलिस कर्मियों से पिस्टल लेकर भागने की कोशिश की और जवाबी कारवाई में विकास को गोलिया तो इसके बहुत मायने निकाले गए क्योंकि ये माना जा रहा था जिस सरह विकास दुबे के तमाम राज्यतिक दलों में संबन थे उससे लग रहा था कि अगर विकास दुबे से पूश्टाच होगी और उसने अगर कुछ बातों को कहा तो इससे निश्चित रूप से कुछ आला अफसरान नेताओं बिरोक्रेट्स को मुश्किल हो सकती है इस तरह की बातें लगातार कही जा रही थी उसके बाद प्रियंका गादी वाड़रा ने भी तीखा हमला बोला और योगी आदित्तिनास सरकार को निशाने पर लिया और स्पश्ट रूप से कहा कि उत्तर प् कही तरह के सवाल उठाए कॉंग्रेस ने अपने सतर पर भी बहुत सारे सवाल उठाए इसके अलावा बीएसपी प्रमुक और उत्तर प्रदेश की पूर मुख्यमंत्री मायावती ने भी कहा कि इस मामले की सुप्रीम कोट की निगरानी में निश्पक्ष जाच होनी बेहत जरूरी है और पुलिस और आपराधिक जो तक्तो हैं आपराधी राज्यतिक तक्तो जो हैं उनके गड़जोड की सही शिनाक तो होनी चाहिए उन्हें सजाद दिलाई जानी चाहिए तो ये कुल मिलाके उत्तर प्रदेश में जो विपक्ष है उसने एक तरह से इसे में समय तक चलती है क्योंकि जिस तरह के आज तीखे तेवर विपक्षी राज्यतिक दलों ने दिखाए हैं उससे मानाए जा रहा है कि ये दल अभी कुछ समय इस मुद्वा पर और हमलावर रहेंगे और आपने टीवी अकबारों और सोशल मीडिया चैनल पर भी देखा कि लगातार जो विपक्षी राज्यतिक दल है वो योगी सरकार को इस पर घेर रहे हैं और जब से विकरूगाओं का मामला हुआ है जब से विकास दुवे की फोटो उसके खासम खास लोगों की फोटो आला अफसरान के साथ और बाकी लोगों के साथ वाइरल हुई थी उसक इसमें एक बड़ा सवाल भी ये है कि उत्तर प्रदेश में जो जिस तरह ये वाक्या हुआ जिसमें विकास दुवे की मतलब दुर्दान तपरादी और जितना इसने दुसाहस किया कि पुलिस के आट जवानों को इसने बरबरता से शहीद किया उसके बाद पुलिस ने जिस इस तरह जो अपरादी जो राजनीती में भी सकरी है इनका जो चेहरा है इस बारे में भी लोगों को बहुत सारी बातें इस बीच पता चली है कि अपरादी जो है वो राजनीती में भी सकरी है और वो आपके सामने एक राजनीता के चेहरे के रूप में भी है तो जनता जो ह उसकी जो भागिदारी है उसका वक्त आएगा उसमें जनता इन सब बातों को याद रखेगी कि कौन से दल इस तरह के आपराधित तत्तों को राजनीती में संग्रक्षर दे रहे हैं क्योंकि राजनीती में अपराधियों के शामिल होने को लेकर भारत में एक लंबी बहस रही है लेकिन इसको लेकर बहुत इमानदारी भी दिखाये जाने की जरूरत है ना सिर्फ भाशन देने की वरना ऐसे कई विकास दुबे सामने आएंगे जो हमारे पुलिस कर्मियों को उ उन्हें शहीद करने की कोशिश करेंगे तो ऐसा जो अपराधियों और राजनीती का जो नेताओं का जो यह नेक्सस है इसको भी तोड़ा जाना बेहर जरूरी है सत्यहंदी.com मैं आज के लिए बस इतने ही इतना ही ऐसे ही तमाम मुद्दों पर हमारी नजर आगे भी बनी सत्यहंदी के और वीडियो को देखने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं